तरोई की सब्जी जो भी पसंद नहीं करते हैं उन्हें इस तरह से बना कर देजिए इतनी फ्लेबर फूल और इतनी स्वादिश्ट बनती है और जट पर बन जाती है इसमें एजवाइन की खुश्बू इतनी अच्छी आती है कि आप येकिन नहीं करेंगे बार बर बनाएंग हमने एक किलो तरोई लिया है बिल्कुल फ्रेश और इसे अच्छे से छिल करके धो लिया है और धो कर कट करा है कट करके धोना नहीं है दो के काटना है और लैसुन लिया है 15-20 के लिया है और इसमें हरी मिर्च लिया है चार पिस आपको जितना तीखा पसंद है उसके तरह से कूट करके जाद हम बारिक नहीं करेंगे ने इसका फ्लेबर नहीं आएगा इस तरह से कूट करके अलग रख लेंगे एक बड़ा प्याज लिये हैं उसे बारिक कर ली एक चुटकी एजवाइन एक चुटकी मंगरेला इधर हम तेल गरम करेंगे मस्टडवैल में ही अच्छा बनता है एक बड़ा चमच तेल गरम करने के बाद इसमें जीरा डालेंगे फोड़न के लिए जब चटकने लग जाएगी तब इसमें प्याज मंगरेला और अजवाइन डाल देंगे और जो हमने दरदरा कूटा था लासुन और हरी मिर्च वो डालेंगे और गोल्ड अच्छे से मिक्स कर लेंगे और नमक स्वाधनसा डालेंगे इसी स्टेज पर नमक कमी डालेगा क्योंकि जब पानी सुकती है तो नमक ज्याद होने लगती शलिए बाद में अच्छे से उलट पूलट करके चला लेंगे बिलकुल पूरा तरोई को गला लेंगे दिखे इस से गल जाएगी तो फिर हम इसे सर्विंग ड्रेस में निकाल लेंगे और इसे रोटी पूड़ी पराठा नान जिसके साथ चावल के साथ आप सर्व केजिए एक बार आप मेरे तरीके से बनना कर देखे थैंक्यू फर वाचिंग इस वीडियो